जय हिंद दोस्तों, Udcra में आपका स्वागत है। दोस्तों अब हम बात करते हैं अगले मैच की, जो कि है फ्रेंच लीग का match between Paris Saint Germain and Strasbourg. PSG यानी पेरिस सेंट जर्मैन वही Team है जिससे मेसी भी खेलता है, नेमार भी खेलता है ब्राज़ील का, और एम्बाप्पे भी खेलता है फ्रांस का। लेकिन I think अभी मेसी और एम्बाप्पे तो नहीं खेलेंगे, बट नेमार 100% स्टार्ट करेगा आज के मैच में। तो आइए दोनों टीमों की एक बार लीग स्टैंडिंग्स देख लेते हैं। तो स्टैंडिंग्स की बात करी जाए तो आप देख सकते हैं कि PSG नंबर वन पोजीशन पे है, पंद्रह में से तेरह मैच जीते हैं, दो ड्रॉ किए हैं और एक भी नहीं हारा है। और पंद्रह में तैंतालीस गोल किए हैं और सिर्फ नौ गोल कंसीड किए हैं। तो एवरेज तीन गोल हर गेम में मारते हैं ये और खाते एक भी नहीं है, ठीक है। तो बहुत ही बढ़िया परफॉर्मेंस है इनका अपनी लीग में, नंबर वन है, बेस्ट Team है ये इस लीग की। और स्ट्राउटबर्ग की बात करें तो ये उन्नीसवें पोजीशन पे हैं, यानी कि one of the worst team में से हैं इस लीग की। तो क्लियरली आज एक ही फेवरेट होने वाला है, PSG, ठीक है। तो एक बार अवे फॉर्म और होम फॉर्म भी देख लेते हैं। PSG का होम फॉर्म देखा जाए तो सात में से छः जीते हैं, एक ड्रॉ किया है, सात में उन्नीस गोल मारे हैं और सात गोल कंसीड किए हैं। वहीं पे स्ट्राउटबर्ग का अवे फॉर्म देखा जाए तो सात में एक जीता है, तीन ड्रॉ हैं और तीन हारे हैं, और साथ में दस गोल करे हैं और तेरह गोल कंसीड किए हैं। तो क्लियरली यहाँ पर PSG ही फेवरेट होने वाली है मैच जीतने के लिए। तो आइए दोनों की लाइनअप्स डिस्कस कर लेते हैं एक बार। लाइनअप्स की बात की जाए तो आपको दो सेंटर फॉरवर्ड दिख रहे हैं, लेफ़्ट पे दिख रहे हैं नेमार और राइट पे दिख रहे हैं ह्यूगो। दोनों ही अच्छे स्ट्राइकर हैं। नेमार का तो खैर कोई जवाब ही नहीं, वर्ल्ड क्लास स्ट्राइकर है, हम सब जानते हैं, ठीक है। और सेंट्रल अटैकिंग पे दिख रहे हैं सोलार। सोलार भी बहुत बढ़िया प्लेयर हैं, बहुत ही अटैकिंग प्लेयर हैं, ये स्पेन के प्लेयर हैं, तो बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस रहता है इनका। और लेफ़्ट विंग पे आपको दिख रहे हैं विटीना, ये भी बहुत शानदार प्लेयर है, विंगर हैं ये। Marco Verratti, tackle, interception, passes, assist potential, इन सब के पॉइंट्स आपको देंगे ये। राइट पे है फाबियन रुइज़, ये भी बहुत ही अटैकिंग प्लेयर हैं और वन ऑफ माय फेवरेट्स. और चार डिफेंडर्स खेलेंगे। लेफ्ट पे होंगे जुआन बर्नेट चौदह नंबर, दो सेंटर बैक होंगे मार्किनोस, सर्जियो रामोस। सर्जियो रामोस का नाम सबने सुना होगा, ये स्पेन के लेजेंड रह चुके हैं, ठीक है। पहले ये रियाल मैड्रिड में थे, रियाल मैड्रिड से पता नहीं इन्होंने कितने ट्रॉफीज़ जीती हैं ऑलरेडी। और राइट पे आपको दिख रहे हैं मुकीले, नॉर्डी मुकीले, ठीक है, तो ये राइट बैक पे रहेंगे अब। और हाँ सॉरी, गोलकीपर रहेंगे डोनारुमा। डोनारुमा बेसिकली इटली के गोलकीपर हैं, बहुत ही शानदार गोलकीपर हैं ये, ठीक है। तो आइए अब सिलेक्शन कर लेते हैं Team का। सात प्लेयर लेंगे हम PSG से, क्योंकि PSG आज फेवरेट है। तो स्टार्ट करते हैं स्ट्राइकिंग सेक्शन में। स्ट्राइकिंग सेक्शन में देखिए क्लियरली ओके, स्ट्राइकिंग सेक्शन में हमें एक तीते को ही लेना पड़ेगा क्योंकि आज मेसी एम्बापे स्टार्ट करेंगे नहीं, ठीक है। तो एक बार PSG का फ़िल्टर भी लगा लेते हैं। तो एकी टीके को हम ले, ले, लेंगे अपनी Team में क्योंकि ये फॉरवर्ड खेलेंगे और Team इतनी स्ट्रांग नहीं है तो इनका गोल आ सकता है, ठीक है। अब मिडफील्ड में आते हैं। मिडफील्ड में आपको दिख रहे हैं नेमार, जो कि टैकल इंटरसेप्शन के तो पॉइंट नहीं देते हैं उतने, लेकिन चांस क्रिएट करेंगे, पेनल्टी भी यही लेंगे, ठीक है, गोल मारेंगे, असिस्ट पोटेंशियल बहुत हाई है, चांस क्रिएशन, तो क्लियरली इनको कोई नहीं छोड़ेगा, ये सबकी ही Team में आपको मिलेंगे। नेक्स्ट आपको दिख रहे हैं वेराटी। वेराटी आपको सबसे ज़्यादा पासेस करते हुए मिलेंगे, टैकल इंटरसेप्शन, ठीक है, चांस क्रिएशन, असिस्ट और एक सरप्राइज गोल स्कोरर भी आपको दिख सकते हैं ये, ठीक है। ग्रैंड लीग में अगर आप Team बनाएं तो इन्हें ज़रूर कैप्टन बनाइएगा एक आध Team में, ठीक है। नेक्स्ट आपको दिख रहे हैं सोलर। सोलर अटैकिंग मिडफील्ड में खेलेंगे तो इनका भी गोल आने का चांस आज है क्योंकि Team सामने काफ़ी वीक है, तो इनको भी हम अपनी Team में लेके चलेंगे। ये भी बहुत ही अच्छे स्ट्राइकर हैं, फिनिशिंग अच्छा है इनका, कॉर्नर्स लेंगे, फ्री किक्स लेंगे, काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं इस Team के, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं हम डिफेंस में, और मैं कोई नहीं लूँगा इनके फॉरवर्ड्स में, मिडफील्ड में एक प्लेयर को हम कंसिडर कर सकते हैं, वो है फाबियन रुइस पेना, मैंने आपको बताया one of my favourite players. अगर ये स्टार्ट करते हैं तो ये भी एक बेहतरीन प्लेयर हैं, बहुत चांस क्रिएट करते हैं, बहुत ज़्यादा बहुत हाई है इनका असिस्ट पोटेंशियल, तो इनको भी हम अपनी Team में लेंगे। एक बार मैं आपको इन, इनका अभी परफॉर्मेंस दिखा देता हूँ। PSG से सात में से पाँच मैच स्टार्ट किए हैं, गोल तो एक भी नहीं मारा है, पासेस देखिए छप्पन से ऊपर हैं और टैकल भी काफ़ी हाई है। अभी तक ये अपना अटैकिंग फॉर्म इस क्लब में दिखा नहीं पाए हैं, बट इससे पहले इटालियन सीरी आ में खेलते थे, I think ये नापोली से खेलते थे। आ, एक सेकंड में आपको बताता हूँ। जी हाँ, ये नापोली से खेलते थे और वहाँ पे आप देख सकते हैं इन्होंने बत्तीस में से उनतीस मैच स्टार्ट किए, सात गोल मारे थे, चार असिस्ट किए थे, तो बहुत ही शानदार प्लेयर है, ठीक है। ये भी एक कह सकते हैं कि पंट पिक हो सकते हैं कैप्टन वाइस कैप्टनसी के, इनकी गोल आने का चांस भी आज है काफ़ी हाई, ठीक है। तो वापस चलते हैं एक बार फ्रेंच लीग में, ठीक है। तो फाबियन रुइस को हम कंसिडर कर सकते हैं, अभी के लिए हम फाबियन रुइस को लेके चलते हैं, ठीक है, to be on the safer side. तो ये चार प्लेयर हमारी Team में हो गए। अब हम आते हैं डिफेंस में। डिफेंस में हकीमी भी, मैं आप बताना भूल गया आप लोगों को, हकीमी भी PSG से ही खेलते हैं, ठीक है। हकीमी वही जो मोरक्को से लेफ़्ट बैक खेलते थे, ठीक है। तो बहुत ही शानदार प्लेयर हैं ये, लेकिन आज के मैच में जहाँ तक है स्टार्ट नहीं करेंगे, ठीक है, तो इनको हम नहीं लेंगे। नेक्स्ट आपको दिख रहे हैं मार्क्विनहॉस। मार्क्विनहॉस का भी मुश्किल है, लेकिन लाइनअप्स में दिखा रखा है तो मे बी आज स्टार्ट करें, ठीक है। अगर स्टार्ट करते हैं तो इनको हम अपनी Team में ज़रूर लेंगे। ये हेडर में बहुत अच्छे हैं, इनके हेडर से गोल आने का चांस बहुत हाई रहता है, ठीक है।
और उनके बराबर से आपको दिख रहे हैं सर्जियो रेमोस। तो सर्जियो रेमोस एक ऐसे डिफेंडर हैं जो हमेशा ही अटैक में पार्टिसिपेट करते हैं। इनका टैकल इंटरसेप्शन भी अच्छा रहता है, ठीक है। कई बार ये फ्री किक्स भी ले लेते हैं, तो बहुत ही शानदार प्लेयर। इनको छोड़ना बहुत रिस्की है, इनको हम बिल्कुल भी नहीं छोड़ेंगे, अपनी Team में ज़रूर रखेंगे, ठीक है। नेक्स्ट आपको दिख रहे हैं दो ऑप्शन हैं, बर्नेट और मुकीली, ठीक है। मुकीले मुकीले और बर्नेट में से अगर हम देखें परफॉर्मेंस, तो मुकेल की बात करें तो ये काफ़ी अटैकिंग टाइप के बैक फुल बैक हैं, गोल भी मारते हैं ये, असिस्ट भी करते हैं ये, ठीक है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। इंटरसेप्शन इतना अच्छा नहीं है बट टैकल ठीक है इनका, ठीक है। वहीं बर्नेट की बात की जाए तो बर्नेट का जो परफॉर्मेंस रहा है अभी तक वो कुछ खास तो नहीं है। ग्यारह में सात मैच ही स्टार्ट किए हैं तो ज़्यादा रेगुलर स्टार्ट नहीं मिला है, एक गोल मार दिया है इन्होंने, ठीक है। सत्ताईस पासेस हैं। इंटरसेप्शन इनका तो बिल्कुल भी अच्छा नहीं है क्योंकि ये ज़्यादा अटैक में रहते हैं, टैकल ठीक है। तो अभी के लिए मैं एक बार मैं इनका मुख्य लेकर देखता हूँ। हाँ, इन्होंने फ्रेंडलीज़ में भी अच्छा परफॉर्मेंस किया है, जो बीच में फ्रेंडलीज़ खेले गए हैं वर्ल्ड कप का जो ब्रेक हुआ था उसमें। तो अभी के लिए मैं मुखिले को अपनी Team में ले रहा हूँ, ठीक है। और बाद में लाइनअप्स आने के बाद देखते हैं कौन कहाँ स्टार्ट करता है, उसके बाद हम डिसाइड करेंगे। तो ये सात प्लेयर हमारे हो जाते हैं पीएसजी से। अब बात कर लेते हैं स्ट्रासबर्ग की, ठीक है। इनकी बात करें, एक बार इनका फ़िल्टर लगा देते हैं। इनके आपको स्ट्राइकर दिख रहे हैं गेमियरो, ये काफ़ी अच्छे स्ट्राइकर हैं, इनका परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा रहता है फ्रेंच लीग के अंदर। मैं आपको दिखा देता हूँ, पंद्रह में से बारह मैच स्टार्ट किए हैं इन्होंने, पाँच गोल मारे हैं, ठीक है। और पासेस भी तेईस हैं, की पास भी इनका ठीक है। और पीएसजी का थोड़ा सा ऐसा है कि कई बार ये डिफेंसिवली थोड़ा सा चूक कर जाते हैं। वैसे रिकॉर्ड तो इनका बहुत अच्छा है इस लीग में, लेकिन अगर Team ज़्यादा प्रेस करे इनको, क्योंकि ज़्यादा अटैक में रहते हैं, तो कई बार काउंटर अटैक पे पीएसजी गोल खा जाता है, तो इसलिए गेमियरो इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। और I think ये फर्स्ट चॉइस पेनल्टी टेकर भी हैं इस Team से, तो इनको हम अपनी Team में ज़रूर रखेंगे, ठीक है। नेक्स्ट आपको दिख रहे हैं डियालो। डियालो की बात की जाए तो प्लेयर तो बहुत टैलेंटेड है ये, ठीक है। पंद्रह में से तेरह मैच स्टार्ट किए हैं और छः गोल मारे हैं, ठीक है। टैकल इंटरसेप्शन तो कुछ नहीं है, की पास भी कुछ खास नहीं है, शॉट ऑन टारगेट ठीक है, ठीक है। और पेनल्टी ऐसा हो सकता है कि डियालो लें और गेमेरो ना लें, ठीक है। तो उस सिनारियो में हमें गेमेरो को छोड़ के डियालो को लेना पड़ेगा, क्योंकि मैंने आपको लास्ट वीडियो में ही बताया था कि मैं पेनल्टी टेकर को कभी नहीं छोड़ता हूँ, ठीक है। तो अभी के लिए हम डियालो ले रहे हैं, बाकी लाइनअप्स के बाद देखते हैं क्या होता है, ठीक है। नेक्स्ट आपको दिख रहे हैं लेफ्ट मिडफील्ड पे डिमिट्री लिनार्ड। डिमिट्री लिनार्ड की बात की जाए तो कोई ऐसा कोई खास परफॉर्मेंस नहीं है इनका, ठीक है। ज़्यादा पॉइंट नहीं देंगे, टैकल इंटरसेप्शन के कुछ पॉइंट दे जाएँ तो दे जाएँ, और इन्हें ज़्यादा पासेस करने को भी नहीं मिलेंगे आज के मैच में, ठीक है।
नेक्स्ट आपको दिख रहे हैं बेलगार्डे। बेलगार्डे की बात की जाए तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं इस Team के, ठीक है। ये क्रिएटिविटी और टेक्निकलिटी में बहुत अच्छे हैं। पंद्रह में पंद्रह मैच स्टार्ट किए हैं, एक गोल मारा है, तीन असिस्ट हैं, ठीक है। चांस क्रिएशन इनका बहुत अच्छा है, काफ़ी चांसेस क्रिएट करते हैं, पासेस भी अच्छे हैं और टैकल इंटरसेप्शन में भी काफ़ी हेल्प करते हैं Team की। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेयर हो जाते हैं स्ट्राउटबर्ग से, इन्हें हम अपनी Team में ज़रूर लेंगे, ठीक है। नेक्स्ट आपको दिख रहे हैं थॉमसन। ये मेनली आपको टैकल इंटरसेप्शन और पासेस के पॉइंट देंगे। ये डिफेंसिव मिडफील्डर की पोजीशन पे खेलेंगे। असिस्ट पोटेंशियल है इनके पास, तो चांसेस तो कम मिलेंगे लेकिन फिर भी थोड़ा बहुत आ सकता है। लेकिन मैं इन्हें अपनी Team में नहीं लूँगा, मैं इन्हें ड्रॉप करके चलूँगा, ठीक है। फिर आपको दिख रहे हैं प्रिकिक। इनकी बात की जाए तो ये भी थोड़ा सा अटैकिंग मोड के प्लेयर हैं, लेकिन आज मुझे लगता नहीं ज़्यादा अटैक करने को मिलेगा, ज़्यादा डिफेंसिव वर्क ही करना पड़ेगा इन्हें। टैकल इंटरसेप्शन ठीक है इनका, कुछ खास नहीं है, तो अभी के लिए मैंने ड्रॉप करके चल रहा हूँ। नेक्स्ट आपको दिख रहे हैं कैरोल फीला। कैरोल फीला की बात की जाए तो ये बिल्कुल ही यंगस्टर हैं अभी, ठीक है। ये कोई बहुत राउंड प्लेयर नहीं है, अभी यंग प्लेयर हैं, तो इनका ऐसा कोई खास परफॉर्मेंस अभी तक नहीं आया है, तो इनको भी हम ड्रॉप करके चलेंगे। अब आते हैं डिफेंसिव लाइन में। डिफेंसिव लाइन में बात करें ले मर्चांट की, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट डिफेंडर हैं इस Team के। तेरह में बारह मैच स्टार्ट किए हैं, अड़तीस पासेस हैं एवरेज और टैकल इंटरसेप्शन भी अच्छा है इनका, ठीक है। बट मुझे ऐसा लगता है कि आज हो सकता है पीएसजी तीन चार गोल मार दे, तो मैं इनको नहीं ले रहा हूँ अपनी Team में। फिर आपको दिख रहे हैं नियामसी। नियामसी की बात की जाए तो आठ के आठ मैच स्टार्ट किए हैं, फोर्टी टू पासेस किए हैं, टैकल इंटरसेप्शन कुछ खास है नहीं, ड्रॉप ही करेंगे। फिर दिख रहे हैं पेरिन पाँच नंबर, इनकी भी बात की जाए तो इनको भी कुछ ज़्यादा रेगुलर स्टार्ट्स नहीं मिले हैं, इंटरसेप्शन टैकल अच्छा है इनका, बट वही बात कि अगर तीन चार गोल खा गए तो नेगेटिव पॉइंट्स दे जाएंगे, ठीक है। तो मैं अभी के लिए प्रिकिक को लेके चल रहा हूँ अपनी Team में मिडफील्ड से, ठीक है, इनको। तो अभी के लिए मेरी Team जो है वो इस तरीके से है, ठीक है। बाकी गोलकीपर हम इनका ही लेंगे स्ट्राउसबर्ग का, क्योंकि इनके Paris Saint Germain का जो अटैक है वो काफ़ी ख़तरनाक है, तो ज़्यादा अटैम्प्ट्स वही लोग लेंगे, ठीक है। तो गोलकीपर जो इनका स्टार्ट करेगा वो स्टार्ट करेगा आज शायद सेल्स, ठीक है। कावाशीमा स्टार्ट नहीं करेंगे तो हम सेल्स को लेंगे अपनी Team में, अगर कावाशीमा स्टार्ट करते हैं तो हम उनको लेंगे, ठीक है। तो अभी के लिए ये हमारी Team बनती है। अब कैप्टन वाइस कैप्टनसी की बात कर लें तो भैया मेरा तो सीधे कैप्टन नेमार होगा और कोई मैं किसी की तरफ देखूंगा भी नहीं, क्योंकि मुझे पता है इस बंदे के कम से कम एक से दो गोल तो आने ही आने हैं इस मैच के अंदर, ठीक है। और वाइस कैप्टनसी की बात की जाए तो ये थोड़ा सा ट्रिकी हो सकता है। आप चाहें तो सोलार को बना सकते हैं, आप चाहें तो एकिटीके को बना सकते हैं, ठीक है। और थोड़ा रिस्क लेना है तो आप रूइस को भी बना सकते हैं, ठीक है। अभी के लिए मैं एकेटीटे को बना के चल रहा हूँ, ठीक है। और इस तरीके से हमारी Team होगी कुछ।
ठीक है, अगर आपको लगता है ये मैच लो स्कोरिंग जाएगा तो आप एकिटीके को ड्रॉप करके एक डिफेंडर बढ़ा सकते हैं, इनका बर्नेट को ले सकते हैं अपनी Team में। ठीक है, अभी के लिए मेरी ये Team है, लाइनअप्स आने के बाद देखते हैं और क्या चेंजेस होते हैं लाइनअप्स में। ठीक है दोस्तों, और फाइनल Team आपको टेलीग्राम पे मिलेगी। अगर आप टेलीग्राम पे नहीं ज्वाइन किए हैं अभी तक, आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के लिए आपको कुछ नहीं करना है, आपको सिंपल वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाना है, आपको बेल आइकन के पास सब्सक्राइब दिखाई देगा, उसे प्रेस करिए। उसे प्रेस करने के बाद बेल आइकन को नोटिफिकेशंस को ऑल कर दीजिए। इससे आपको हमारी सारी वीडियोस की नोटिफिकेशंस टाइमली मिल जाएगी। और हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करने के लिए आपको कुछ नहीं करना है, बेल आइकन के ऊपर आपको मोर दिखाई देगा, उसे प्रेस करें। प्रेस करने के बाद आपको नीचे दिखाई देगा Join Our Official Telegram Channel, उसके पास मोर को प्रेस करें एंड then आपको लिंक दिख जाएगा, उस लिंक के थ्रू आप हमारे चैनल से जुड़ जाएँ। तो मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में। जय हिंद।